दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है जीरो बैलेंस बैंक अकाउंट का जो सीरीज है हमारा चालू है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Union Bank of India savings account के बारे में। इस बैंक अकाउंट का क्या चार्जेस है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस अकाउंट को खोलने के लिए, डिटेल्स में एक्सप्लेन करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों हमेशा की तरह मैं ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाके पूरा डिटेल्स आप सभी को मैं दिखाता हूं। इसी के साथ साथ जो भी और इन्फॉर्मेशन होगा इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो चलिए चलते हैं पीसी की स्क्रीन पर। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी Union Bank Of India की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। बाय the way हमने एक नया वेबसाइट हमने लॉन्च किया जो कि है क्रेडिट कार्ड बाजार डॉट इन। इसके ऊपर क्रेडिट कार्ड बैंकिंग लोन से रिलेटेड आपको डिटेल्स मिलने वाला है। इसके ऊपर काम अभी भी चल रहा है क्योंकि उतना समय नहीं मिल पाता है, तो जरूर आप विजिट करके देख सकते हैं, डिटेल्स आपको मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं savings bank account deposit products. यहाँ पे पहला वाला जो बैंक अकाउंट है सेविंग्स बैंक अकाउंट SBGEN मतलब जनरल, यहाँ पे मोर ऑप्शन में क्लिक करेंगे और उस बैंक अकाउंट की जितने भी डिटेल्स है उसके ऊपर हम आ जाएंगे। तो देख सकते हैं सेविंग्स बैंक अकाउंट, यहाँ पे एलिजिबिलिटी सबसे पहले बात करेंगे। इस बैंक अकाउंट को खोलने के लिए क्या एलिजिबिलिटी है, कौन-कौन खोल सकता है। तो देख सकते हैं any individual in single name, two or more individual, joint account, minors, HUF, Hindu undivided families. तो यहाँ पे अगर आप इंडिविजुअल पर्सन है, जॉइंट पर्सन है, HUF category में आते हैं तो भी यहाँ पे आप अकाउंट खोल पाएंगे। तो अकाउंट खोलने में कोई भी उतना प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम बैंक अकाउंट में बैलेंस मेंटेन करने की बात करें तो यहाँ पे एकदम लोएस्ट है, मतलब आप देख सकते हैं मंथली एवरेज का कोई फंडा नहीं है, यहाँ पे क्वार्टरली एवरेज बैलेंस का फंडा है। मतलब क्वार्टरली एवरेज बैलेंस, अगर आप रूरल एरिया में रहते हैं, गांव में रहते हैं तो आपको ओनली 250 करना होगा। वो भी अगर आप चेकबुक लेते हैं, अगर चेकबुक के साथ जाते हैं। अगर विदाउट चेकबुक आप अकाउंट के लिए अप्लाई करते हैं तो ओनली 100 रुपीज़ तीन महीने में, एक महीने में नहीं, मैं बोल रहा हूँ क्वार्टरली, मतलब हर तीन महीने में ओनली 100 रुपये आपको मेंटेन करना होगा। अगर आप बैंक अकाउंट चेकबुक के साथ ओपन करते हैं तो सेमी अर्बन में 500 रुपीज़, अर्बन एरिया में 1000 एंड मेट्रो मतलब प्रॉपर सिटी में 1000। अगर आप विदाउट चेकबुक जाते हैं तो रूरल एरिया में ओनली 100 रुपीज़, इसके बाद सेमी अर्बन में 250, अर्बन में 500 और मेट्रो एरिया में 500। I hope ये वाला कंसेप्ट क्लियर है, क्वार्टरली एवरेज बैलेंस क्या है और rural area, semi urban, urban और मेट्रो एरिया के लिए क्या है, with chequebook and without chequebook. इसके बाद देखेंगे टाइप ऑफ एटीएम कार्ड। आपको जो एटीएम कार्ड मिलेगा क्लासिक डेबिट कार्ड मिलने वाला है इस बैंक अकाउंट के साथ। इसके बाद डेबिट कार्ड चार्जेस आप देख सकते हैं, इशू चार्जेस फ्री, मतलब जब भी आपका डेबिट कार्ड इशू होगा कोई भी चार्जेस देना आपको नहीं पड़ेगा, कंप्लीटली फ्री है।
Annual maintenance charges as per applicable charges, जो भी आपका सालाना होता है चार्जेस आपको एनुअली डेबिट कार्ड के लिए देना होगा। इसके बाद हम बात करेंगे debit card cash withdrawal charges. अगर आप Union Bank Of India की खुद की एटीएम से कैश विड्रॉल करते हैं तो महीने में पांच बार आपको फ्री दिया जाएगा। अगर आप दूसरे किसी एटीएम से कैश विड्रॉल करते हैं तो महीने में तीन बार आपको फ्री दिया जाएगा। इसके बाद एप्लीकेबल जो भी चार्जेस है लग जाएगा। अगर हम डेली लिमिट की बात करें तो एटीएम कैश विड्रॉल लिमिट है पर डे 25,000, पच्चीस हजार पर डे है। और पीओएस लिमिट मतलब पॉइंट ऑफ सेल लिमिट, बाहर कहीं पे भी रिटेल शॉप में या फिर मॉल में जाके स्वाइप अप कराते हैं तो पर डे पचास हजार तक आप खर्च कर सकते हैं इस कार्ड से, मतलब स्वाइप करा सकते हैं। इसके बाद पर्सनल फ्री एक्सीडेंट इंश्योरेंस दिया जा रहा है इस डेबिट कार्ड के साथ, जो कि है दो लाख तक। इस डेबिट कार्ड के लिए चार्जेस पे करें, ऑब्वियसली आपको एक इंश्योरेंस कवर देखने को मिल जाएगा जो कि दो लाख तक है। इसके बाद अगर हम चेकबुक की बात करें तो सालाना आपको बीस लिप्स जो चेकबुक है फ्री में दिया जाएगा। उसके बाद एप्लीकेबल चार्जेस लग जाएगा। डीडी चार्जेस एप्लीकेबल जो कि डिमांड ड्राफ्ट होता है। एनईएफटी, आरटीजीएस, आईएमपीएस के लिए भी चार्जेस लगेगा एज पर चार्जेस एप्लीकेबल। इसके बाद नीचे की तरफ जाएंगे, अगर आप अकाउंट को क्लोज करते हैं फोर्टीन डेज के अंदर, विद इन फोर्टीन डेज तो नील है। अगर बारह महीने के बाद, एक साल के बाद करते हैं तो भी नील है। सो अगर आप चाहते हैं इस बैंक अकाउंट को खोलने के लिए तो सिंपली क्लिक करेंगे यहाँ पे अप्लाई नाउ के नीचे देख सकते हैं न्यू सेविंग्स अकाउंट के ऊपर, और यहाँ पे जो भी डिटेल्स लगेगा आप देख सकते हैं क्या कुछ लगेगा, Aadhaar card, PAN card basically लगता है जो यहाँ पे क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद आपके सामने फॉर्म टाइप का आ जाएगा जहां पे कुछ पर्सनल इंफॉर्मेशन आपको डालना है, डिटेल्स फिलअप करना है और ऊपर की तरफ ट्रैक सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करके एप्लीकेशन का क्या स्टेटस है, रेफरेंस नंबर या फिर पैन नंबर डालकर देख सकते हैं। तो आपको बता दिया Union Bank Of India का जो भी बैंक अकाउंट था और इसका क्या चार्जेस है और कौन-कौन खोल सकता है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो जरूर इस वेबसाइट के ऊपर आके खोल सकते हैं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। आई होप इस वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट किसी best zero balance bank account के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।